नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों 7th jpsc का एग्जामिनेशन हो चुका है और इसमें जो कट ऑफ मार्क्स को है इसके लेकर कई सारा द्वंद्व चल रहा है, हर चैनल्स में कुछ बताया जा रहा है, ठीक है। हालांकि मैं बता दूं दोस्तों कि जो jpsc का इस बार का जो पेपर रहा वो पिछले जितने बार jpsc का एग्जामिनेशन हुए हैं उनमें से सबसे स्टैंडर्ड यानी टफ टफ लेवल के प्रश्न पत्र पूछा गया है। और इसके आंसर की को अगर देखा जाए तो हर चैनल्स में कुछ आंसर की दिखाया गया है, लेकिन मैं बता दूं कि इसका आंसर की को अभी तक कोई सटीकता के साथ नहीं कहा जा सकता कि ये एग्जैक्टली राइट है, ऐसे कुछ प्रश्न है। हालांकि मैं बता दूं दोस्तों कि आप जो भी किताब पढ़े हैं, चाहे मनीष रंजन की बात करें, स्पर्धा की बात करें, उड़ान पब्लिकेशंस की बात करें या लूसेंट्स की हो, इनमें से कुछ ऐसे प्रश्न है, लगभग कुछ नहीं, अच्छे खासे ऐसे प्रश्न मिल जाएंगे जो आपको इन किताबों में नहीं है। और हम लोगों का जो मुख्य औजार होता है गूगल, गूगल में भी इसका आंसर नहीं मिल पा रहा है। तो कुल मिलाकर यही कहा जा सकता है दोस्तों कि अभी जो आंसर की है इस पर उतना भरोसा नहीं किया जा सकता है, थोड़ा इंतज़ार करिए आयोग के द्वारा जब तक आंसर की रिलीज़ नहीं कर दिया जाता है। हालांकि आयोग के द्वारा भी जो आंसर की रिलीज़ किया जाएगा उसमें भी कई सारा खामियां रहेगा और उसमें भी करेक्शंस होगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं कि एक्सपेक्टेड कटअप क्या रहने वाला है। क्योंकि पेपर के स्टैंडर्ड पिछले बार की पिछले जितने भी jpsc है उसके तुलना में बहुत हाई क्वालिटी का स्टैंडर्ड रहा है, तो उसको लेकर एक अप्रोक्सीमेट कटअप के बारे में बात करेंगे। मैं एग्जैक्ट कटअप नहीं बता पाऊंगा, लेकिन अप्रोक्सीमेट्स यानी क्वेश्चंस के स्टैंडर्ड के हिसाब से जो कटअप बन सकते हैं उसी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि जो टोटल वैकेंसी है, पहले ये जान लीजिए कि टोटल वैकेंसी 252 यानी दो सौ बावन पदों की वैकेंसी है। इसमें जो टोटल आवेदन डाला गया था दोस्तों वो है तीन लाख उनसत्तर हज़ार तीन सौ सत्ताईस, यानी इतने लोग आवेदन डाले। और इसमें से अपीयरेंस की बात करें, यानी कल का जो एग्जामिनेशंस हुआ था उस एग्जामिनेशंस का जो अपीयरेंस कैंडिडेट रहा वो है लगभग अगर देखा जाए तो दो लाख सैंतालीस हज़ार लोग अपीयर हुए, एग्जामिनेशंस देने आए थे। इसमें अपीयर परसेंटेज 67% और जो लोग एब्सेंट रहे वो है 33% लोग एग्जामिनेशंस देने नहीं आए थे। ये मैं जो डेटा है दोस्तों ये न्यूज़पेपर का डेटा है, मैं उसी के बारे में चर्चा कर रहा हूँ। और इसमें भी बता दे रहा हूँ दोस्तों, जो अपीयर 67% कैंडिडेट रहे हैं इसमें से 2% ऐसे कैंडिडेट्स और रहे हैं जो फर्स्ट सीटिंग का यानी जीएस पेपर 1 का एग्जामिनेशन दिए और पेपर 2 में अपीयर ही नहीं हुए। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो 65% लोग ही अपीयर हुए हैं, ठीक है। 2016 को कट ऑफ मार्क्स को हम लोग अगर बेस बनाते हैं दोस्तों तो 2016 में बात करें तो एस सी एस टी का जो कट ऑफ रहा था वो 190 से 200 के बीच रहा था। वहीं पे ए बी सी, ओ बी सी और जनरल की बात करें तो 200 से 215। तो इस बार का जो पेपर का स्टैंडर्ड है दोस्तों उस हिसाब के जो कट ऑफ बन सकता है, अप्रोक्सीमेट कट ऑफ 2021 का एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स की बात कर रहा हूँ, तो वो है जनरल कैटेगरी में अगर है दोस्तों तो आप 220 प्लस यानी 60, मतलब मान के चलिए 62 से 63 प्रश्न आपको दोनों पेपर में सही करना होगा, तभी जाके आप कर पाएंगे। ठीक है, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी तो 215 प्लस में रहने की उम्मीद है। ठीक है, ओ बी एस कैटेगरी में है तो 216 प्लस, 216 प्लस में रहेगा O B S, O B C कैटेगरी में। ठीक है, एस सी में बात करें तो एस सी में 200 रहने की उम्मीद है और एस टी में 190 प्लस में थोड़ा सा जा सकता है। तो ये है दोस्तों एक्सपेक्टेड कट ऑफ 2021, चूँकि पेपर का स्टैंडर्ड पिछले बार की तुलना में बहुत हाई रहा है, उस हिसाब से उम्मीद करेंगे कि पिछला बार जो कट ऑफ था देखा जाए 200 से 215 तो इससे कम ही जाएगा। फिर भी चूँकि अगर देखा जाए वैकेंसी कम है तो थोड़ा फाइट भी ज़्यादा होने वाला है, कम वैकेंसी है, अपीयरेंस कैंडिडेट भी लगभग अच्छा खासा है इस बार। हालांकि वैकेंसी कम है, दो सौ बावन पद ही वैकेंसी है और कुल आवेदन जो डाला गया था और उसमें अपीयरेंस भी अच्छा खासा है, यानी टू दो लाख सैंतालीस हज़ार लोग अपीयर भी हुए हैं। इसमें मैं एक बात और बता दूं दोस्तों कि जो, जो टोटल यानी मुख्य परीक्षा में जिन लोगों को बुलाया जाएगा वो वैकेंसी का पंद्रह गुना लोगों को मुख्य परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। तो मैं उन सभी कैंडिडेट्स को बताना चाहूँगा कि जिन लोगों का रॉ मार्क्स अच्छा खासा है यानी 220 प्लस में है, वो लोग मुख्य परीक्षा की तैयारी शुरू कर दें बिना सोचे समझे, क्योंकि 220 प्लस में है दोस्तों अगर, तो आपका गारंटी मुख्य परीक्षा के लिए आपका कॉल होगा। इसीलिए आप अभी से अपना प्रिपरेशन शुरू कर दें। हालांकि थोड़ा दिन और देख लीजिए, आपका आयोग के द्वारा जो आंसर की रिलीज़ कर दिया जाएगा वो सटीक होगा। हालांकि इसमें कई सारे ऐसे प्रश्न हैं जिसको लेकर अभी भी द्वंद्व चल रहा है, मतलब उसका सटीक आंसर नहीं मिल पा रहा है, ना गूगल में ना किताब में। तो कई ऐसे सारा प्रश्न है, ये आयोग के द्वारा जो आंसर की रिलीज़ किया जाएगा उससे कुछ हद तक ये समाधान हो जाएगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।